उस पूरी बातचीत के लिए दिल्ली से हमारे संवाददाता संजय शर्मा हम तक जानकारी पहुंचा रहे थे। और फिलहाल ताज़ा अपडेट यही है कि संसद भवन में शाह के कक्ष में ही बैठक चल रही है, जिसमें अनिल बलूनी लेकर पहुंचे पुष्कर सिंह धामी को। जल्द ही निर्णय हो सकता है, इस तरीके की कयास भी लगाए जा रहे हैं। फिलहाल बढ़ते हैं आगे, दिल्ली से ही एक और बड़ी खबर की बात करेंगे। यूपी चुनाव में हार पर congress समीक्षा कर रही है। congress वार रूम में समीक्षा बैठक चल रही है। प्रियंका गांधी की अध्यक्षता में बैठक हो रही है। तस्वीर इस बैठक की सामने आ गई है। यूपी congress के वरिष्ठ नेता और पदाधिकारी इस बैठक में शामिल हैं। अजय कुमार लल्लू जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, सलमान खुर्शीद, प्रमोद तिवारी इस बैठक में मौजूद हैं, विवेक बंसल, राशिद अलवी, आराधना मिश्रा इस बैठक में मौजूद हैं। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। कई बड़े नेता और पदाधिकारियों की मौजूदगी में ये बैठक इस वक्त चल रही है। देखिए प्रियंका गांधी मौजूद हैं, अजय कुमार लल्लू मौजूद हैं। ये तस्वीर इस बैठक की हम आपको दिखा रहे हैं। राशिद अलवी मौजूद हैं। तो ये बड़ी और अहम जानकारी, ये देखिए तस्वीरें, इस बैठक की तस्वीरें सामने आ रही हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णम भी इस बैठक में मौजूद हैं। तस्वीर आप देखिए। दिल्ली से मनोहर केसरी हमारे साथ संवाददाता लाइव जुड़ गए हैं। मनोहर, क्या कुछ जानकारी इस बैठक को लेकर आपके पास अभी?
देखिए पराग, तकरीबन एक घंटा हो चुका है और बैठक चल रही है, समीक्षा बैठक हो रही है कि जिस प्रकार से यूपी में congress को करारी हार मिली है, इस हार की क्या वजह है?
जी
क्योंकि कल सीडब्ल्यूसी की बैठक हुई थी, उससे पहले प्रियंका गांधी ने तमाम प्रदेश अध्यक्ष समेत कई नेताओं के साथ congress दफ्तर में भी उन्होंने जानकारी हासिल की थी और तमाम पहलुओं पर चर्चा की थी।
हम्म
उसके बाद आज आप जो देख रहे हैं हमारे पीछे पंद्रह रकाबगंज गुरुद्वारा रोड है, यहाँ इसके अंदर तमाम congress नेताओं के, के साथ प्रियंका गांधी मौजूद हैं, वो बैठक कर रही हैं।
जी
उसके बाद वो एक डिटेल रिपोर्ट तैयार कर रही है कि आखिरकार जिस प्रकार से वो यूपी चुनाव में रात दिन एक किया, फिर भी उन्हें सिर्फ दो सीटों पर संतोष करना पड़ा है, तो ऐसी स्थिति में क्या वजह रही, क्या संगठनात्मक तौर पर जो प्रत्याशियों को जो मदद मिलनी चाहिए थी चुनाव में वो नहीं मिल पाई, या और क्या वजह रही है, इसे लेकर के वो एक डिटेल रिपोर्ट यहाँ तैयार करेंगे।
हम्म
उसके बाद आ, कहा जाए कि जो संसद सत्र खत्म होने के बाद दोबारा सीडब्ल्यूसी की बैठक होगी, उसमें वो बात रखेगी। फिर चिंतन शिविर में कहा जा रहा है कि चिंतन शिविर में जाकर के वो उस रिपोर्ट का खुलासा करेगी कि आखिरकार क्या वजह रही है। उसके बाद आगे की रणनीति जो लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में होने हैं उन्हें लेकर के ये यूपी में जाएगी। जी
दो हज़ार चौबीस का आपने मनोहर जिक्र किया तो मुझे याद आया कि प्रियंका गांधी से यूपी चुनाव के दौरान ये सवाल कई पत्रकारों ने पूछा था, क्या दो हज़ार चौबीस की तैयारी congress party कर रही है? इस पर प्रियंका गांधी ने कहा कि हम खुद को मजबूत कर रहे हैं। दो हज़ार बाईस में करारी हार congress party को झेलनी पड़ी है उत्तर प्रदेश के अंदर। क्या लग रहा है कि दो हज़ार चौबीस के लिए एक मजबूत संगठन congress party तैयार कर पाएगी?
देखिए, congress अपनी ओर से तो जीतोड़ कोशिश करेगी, क्योंकि जिस प्रकार से प्रियंका गांधी लगी रही, हालांकि उन्हें जीत जीत का स्वाद नहीं चख चख पाई, लेकिन जिस प्रकार से कहा जा रहा है, जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि एक बड़ा संगठन में भी फेरबदल हो सकता है, उस फेरबदल के वो या तो ब्लॉक स्तर पर हो या फिर प्रदेश अध्यक्ष लेवल पे हो या फिर अलग अलग संगठनात्मक, या यूपी की हम बात करें या फिर अलग अलग, लेकिन प्रियंका गांधी का वो मुख्य फोकस जो है उत्तर प्रदेश को लेकर के है।
हम्म जी
तो इसके बाद इस रिपोर्ट जब वो तैयार कर लेगी, समीक्षा रिपोर्ट, उसके बाद फिर वो इसका खुलासा करेंगी।
हम्म
उसके बाद एक हो सकता है कि संगठनात्मक बड़ा फेरबदल हो। जी
मनोहर, आप ये भी बताइए कि कौन कौन से बड़े नेता इस मंथन में शामिल हुए हैं, क्योंकि देखिए तस्वीरें हम देख रहे हैं, इसमें अजय लल्लू हैं, सलमान खुर्शीद हैं, प्रमोद तिवारी हैं, आचार्य प्रमोद कृष्णम मुझे नजर आ रहे हैं, आराधना मिश्रा हैं, और कौन कौन से बड़े नेता और पदाधिकारी शामिल हुए हैं इस बैठक में?
देखिए, विवेक बंसल हैं, राजीव शुक्ला जो congress के बड़े नेता हैं वो शामिल हैं, और दो विधायक, एक का नाम आपने लिया अनु, अनुराधा मिश्रा मोना का वो है, और एक वीरेंद्र चौधरी जो जीत करके आए हैं वो भी विधायक यहाँ पर मौजूद हैं, राशिद अलवी हैं, तो सलमान खुर्शीद हैं, ये तमाम नेता यहाँ पर मौजूद हैं और एक घंटे से लगातार बैठक चल रही है।
हम्म हम्म जी हम्म हम्म
जी
हम्म एक बात और बताइए मनोहर कि अभी क्या मंथन का दौर और भी आगे जारी रहेगा, क्योंकि कल सोनिया गांधी को लेकर भी कई सारी चर्चाएं थीं, राजनीति में अध्यक्ष पद को लेकर चर्चाएं थीं, क्या नेतृत्व परिवर्तन congress party कर रही है? और जो आपने जिक्र किया, चाहे प्रदेश स्तर की बात करें, जिला स्तर की हम बात करें, ये बहुत ज्यादा जरूरी congress party के लिए अभी है दो हज़ार चौबीस के लिए।
देखिए बिल्कुल, लेकिन कल जो सी डब्ल्यू सी की बैठक के बाद जो खबर आई और उसमें इस बात का जिक्र भी किया गया कि सोनिया गांधी ने ये प्रपोजल दिया कि अगर गांधी फैमिली की वजह से इस तरह की स्थितियां बन रही है तो वो तीनों, प्रियंका गांधी हो, राहुल गांधी हो, सोनिया गांधी हो, वो इस्तीफा दे देंगे।
जी
लेकिन पार्टी के और नेताओं ने इसे खारिज किया कि ऐसी बात नहीं है।
हम्म
लेकिन कल जी ट्वेंटी थ्री जो एक बैठक है जिसको गुलाम नबी आज़ाद लीड करते हैं, वो भी कल दिल्ली में बैठक होने वाली है congress की, तो उस पर भी आगे की रणनीति तय होगी।
हम्म हम्म
लेकिन जहां तक समीक्षा का दौर है तो congress को लगातार इस हार की समीक्षा करनी पड़ेगी और आगे की रणनीति के लिए जो ब्लू प्रिंट की बात हो रही है कि प्रियंका गांधी उस ब्लू प्रिंट तैयार करने में जुटी है, उसका भी आने वाले टाइम में जो है सो जल्द ही जल्द जो है सो खुलासा हो जाएगा।
हम्म हम्म
जी पराग।
मनोहर, जी तेईस का जो आपने जिक्र किया, उन नेताओं की बैठक और एक राहुल गांधी की सक्रियता, ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा अहम मानी जा रही हैं।
बिल्कुल, क्योंकि जिस प्रकार से जी ट्वेंटी थ्री माना जाता है कि ये नॉन गांधीयंस का ग्रुप है, congress में एक धड़ा जो है, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद लगातार इस बात को बोलते भी आए हैं। और अभी आप देखेंगे कि सिर्फ वो नहीं, हरीश रावत आप देखेंगे आज उनका भी ट्वीट आया और उन्होंने कहा कि उनके ऊपर जिस प्रकार से लांछन लगाए जा रहे हैं, उनके ऊपर जो आरोप लगाए जा रहे हैं पद और सीट को लेकर के, तो ऐसी स्थिति में कई ऐसे लोग हैं जो खुल करके सामने आए हैं। तो इस तरह से congress एक तरह से डैमेज कंट्रोल करेगी या जी ट्वेंटी थ्री के बाद क्या कुछ निर्णय होता है उस पर डिपेंड करेगा। और उसके बाद जो राहुल गांधी की है उसके बाद फिर congress की सी डब्ल्यू सी की बैठक होगी संसद सत्र के बाद, फिर चिंतन शिविर का भी कहा जा रहा है कि चिंतन शिविर का आयोजन होगा जिसमें आगामी जो विधानसभा चुनाव है दो हज़ार बाईस में दो राज्यों में, उनको लेकर के भी चर्चा होगी। ये तमाम इश्यूज को लेकर के congress अपने आप में मंथन कर रही है, आत्ममंथन कर रही है। उसके बाद हो सकता है कि कुछ और congress के लिए अमृत निकले। जी।
बहुत शुक्रिया आपका मनोहर केसरी तमाम जानकारी और इस पूरी बातचीत के लिए। फिलहाल हम।